आप देख रहे हैं एस टी एस न्यूज।
क्या महाराष्ट्र में डिप्टी सीएम बनेंगे एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत शिंदे? खुद दिया बड़ा अपडेट। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री पद पर सस्पेंस बरकरार है। इस बीच कार्यवाहक मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत शिंदे ने कहा है कि मैं मंत्री पद की रेस में नहीं हूँ। मेरे उप मुख्यमंत्री बनने की खबरें बेबुनियादें हैं। दरअसल महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है और वो मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी कर रही है। ऐसे में अटकलें लगाई जा रही हैं कि एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री नहीं बनते हैं और बीजेपी से सीएम का चेहरा होता है तो शिवसेना से उनके बेटे श्रीकांत शिंदे डिप्टी सीएम बनेंगे। हालांकि अब सांसद श्रीकांत शिंदे ने इसे इनकार कर दिया है। क्या कुछ बोले श्रीकांत शिंदे? उन्होंने एक्स पर मराठी में लिखा, महागठबंधन सरकार का शपथ ग्रहण समारोह थोड़ा विलंबित हो गया है और फिलहाल इसे लेकर खूब चर्चाएं और अफवाहें चल रही हैं। कार्यवाहक उप मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे अस्वस्थता के कारण दो दिन के लिए गांव गए हैं और विश्राम किया। श्रीकांत शिंदे ने कहा, लोकसभा चुनाव के बाद मुझे केंद्र सरकार में मंत्री बनने का मौका मिला, लेकिन पार्टी संगठन के लिए काम करने की सोचकर मैंने तब भी मंत्री पद ठुकरा दिया। मुझे सत्ता में पद की कोई चाहत नहीं है। मैं एक बार फिर स्पष्ट कर दूं कि मैं राज्य में किसी भी मंत्री पद की दौड़ में नहीं हूं। क्या देवेंद्र फडणवीस बनेंगे सीएम? न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक बीजेपी सूत्रों ने बताया कि दो बार के मुख्यमंत्री और एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली सरकार में उप मुख्यमंत्री रहे देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री पद की दौड़ में सबसे आगे हैं। बीजेपी एक सौ बत्तीस सीट जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, जबकि सब शिवसेना ने सत्तावन और एनसीपी ने इकतालीस सीटें जीती। लेकिन सरकार के गठन में देरी हो रही है क्योंकि गठबंधन इस बात पर आम सहमति नहीं बना पाया है कि मुख्यमंत्री कौन होगा।